वेल्कम बैक तू मैं चैनल आज मैं आपको नाइन येर बेबी का पटियाला सर्वार कटिंग करके बताऊंगी इसके लिए यह हमने दो मिटर का ही फैब्रिक लिया इसी में हम हैबी पटियाला के कटिंग करेंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो हमें लंबाई लेना है 30 10 इंश 410 इंश का पटियाला बनाना है तो चलिए हम पहले यहां से इस फाब्रिक को हम उपन कर लेंगे तो यह देख लिए इस फएबी को हम दahren कर लिया अब यहां से हम इसको डबल करेंगे इस इस टाइब से और पहले हम बिच वाले पार्ट को निकालेंगे इस टाइब से तो टोटल लंबाई हमारा 30 इंच है तो हम यहां से कट करेंगे सिसफ हम एक इंच का यहां पे रखेंगे जो कि मारा पोचा बनेगा तो वो हम यहां से पहले पोचा का मार्ट कर लेते हैं तो यह यहां पर मारा मोहरी बनेगा अब यहां से हम लेंगे 25 इंच पांच इंच के कमरप पत्री बेल्ट लगेगा तो हम यहांसे से ले लेते हैं 25 इंच और एक मार्डिक हम 25 पे कर लेते हैं अब इस मार्डिक को हम सीधा करेंगे है अब इसको हम यहांसे इस टैप से रखे कि यह से दोनों भी राकर कट लगाएंगे ताकि हमारी लाइनिंग सिधी हो इस टेप से अब यहां से कट कर लेंगे तो कर प्रक्राइब इस तरीके से लेकर यहां से कट कर लेंगे तो यह बिज सेंटर यह वाला मैन वारा पार्ट कंप्लेटली कट चुका है अब से लिए इसकी कलियों की कटिंग करते हैं तो कलियों की कटिंग हम कैसे करेंगे वह देखिए तो इस टाइप से पहले हैं कि लेंगे यहां से लेंगे हम 8 इंच और एक मार्किंग हम 8 इंच पे लगा देंगे और यहां से लेंगे हम 25 इंच और यह मार्किंग हम लगा लेंगे 25 पे इधार और 25 पे इधार तो यह हमने लगा लिया है 25 पे अब इसको हम कलियों को इस टाइप से मार्किंग कर लेंगे देखिए तो यह मार्किंग हमने कर लिया अब यहां से हम कट करेंगे कली यह कली दो है यहां से जॉइंट वाला है तो इसको हम यहां से कट कर लेंगे तो यह हमने कट कर लिया दो कली अब दो कली हम और कट करेंगे तो उसके लिए हमें इस टाइप से लेना है और इसके बाद इस वाले जो कली हमने कट किया हुआ था इसको हमें इसके उपर डाल देना है रख लेना है तो यह हमने इसके उपर रख लिया है बिल्कुल बडावर से रखना है देखिए अब हम यहां से कट करेंगे तो इस टाइप से चार कली कट चुका है देखिए दो और यह पैक वाला है तो हम इधर से इसको कट कर लेंगे तो यह चार कली हो गई अब हम बेल्ट की कटिंग करेंगे तो यह वाला फैब्रिक लेंगे और इससे हम बेल्ट की कटिंग कर लेंगे तो बेल्ट की कटिंग हमें कम्पलीट पाच इंच आनी है तो चलिए हम फोल्ट के लिए साथ कट करेंगें तो चलिए हम यहां से आठ इंच ही ले ली यह फिर इधर से भी हम आठ इंच लेंगे और इस लाइनिंग को हम मिलाएंगे अब यहाँ से हम कट कर लेंगे तो इसकी बैल्ट लगेगे इस टाइप से और यह चार कली हो गई यह बैल्ट हो गई और यह दोनों पाट्स हो गया इस टाइप से यह बीच वाला पाट्स हो गया तो इस तरीके से हम पट्याला की कटिंग कर सकते हैं और यह जो इस्ट्रा बचा है इसका हम डोड़ी बनाएंगे जो कि हम इसमें लगाएंगे तो यह फोंडेंड इंडिया में डोड़ी लगेगी तो दोनों साइट का पल्ला है इसमें विदुपल्ला है दोनों का इसमें भी चार पल्ला है दोनों में जूइण होगे अब इसको हम stitching time बताएंगे कि हम इसको stitching कैसे करेंगे ये part 1 होगी आप part 2 हम इसके stitching की होगी तो next video इसके सिलाई की होगी तो वो हम बैठा के बता देते हैं अब इसमें हम ही क्या करना है दोनों पल्ला जोड़ना है अब सिलाई कैसे होगी वो दिखाते हैं तो पहले हम इसमें से एक पल्ला ले लेते हैं ये ये दो side इस तरीके से रखेंगे और इसी में हमारा दो कली जोड़न होगा तो दो कली हम ले लेते हैं इस type से रखते हुए इसमें दो कली जोड़न होगा इस type से तो दो कली इसमें इस टेप से अटेच हो जाएगा आप इसी तरह इधर साइड से भी और इसमें चूनट डालके बैल्ट लगेगी अब यह दो को हटा देते हैं अब दो पल्ला इधर साइड से आएगी तो वह हम दिखाते हैं इस साइड से और यह बीच वाला पार्ट से यह हमारा बीच वाला पार्ट से इसमें चूनट लगेगे ये देखिये तो जितना हमें चुनद डालना है मुगना डाल लेंगे कमड के according इधर से ये हो गए अब इधर वाले पढले को हम ये फिर इधर के कली इसमें जॉइन्ड होगा इस वाले में ये कली जॉइन्ड होगा यहाँ इसमें इस टाइप से प्लेट्स बनेगी यह देखिए यह प्लेट्स इसमें बनेगी और आप हम बीच वाला पार्ट्स को लेएंगे इस टाइप से और यहां हम बीच वाले पार्ट्स को लगाएंगे तो इसमें भी प्लेट्स लगेगी इस टाइप से हम इसमें भी प्लेट् कि ये पटियाला सर्वार की कटिंग कैसी लगी इस टिचिंग नेस्ट वीडियो में बताएंगे अगर अच्छी लगी हो यह कटिंग तो आप में जरूर कॉमेंट करके बताएंगे अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक किजेगा अपने दोस्तों में कुछ झाल